किसान भाई बहनों को जिप्सम की कितनी मात्रा जो है मिलानी चाहिए फसलों को देने के लिए?
देखिए, जिप्सम की काफ़ी कम मात्रा यानी केवल 250 किलो प्रति हेक्टेयर। अब देखिए, एक बैग में यानी एक कट्टे में 50 किलो जिप्सम आती है, तो एक हेक्टेयर यानी उसके लिए पाँच बैग की आवश्यकता होती है।
जी।
लगभग एक बीघा में एक कट्टा, और इसके लिए सरकार ने बहुत अच्छी व्यवस्था किसानों को उपलब्ध करवाने के लिए की है। अब सवाल आता है कि जिप्सम डालें कब?
जी।
तो इसका सही समय जो है, वैसे तो आखिरी जुताई के समय है यानी बुआई से पहले, तो और बुआई के समय भी हम डाल सकते हैं इसको, ठीक है।
जी।
और
तो उसके डालने का जो तरीका होता है वो क्या तरीका होता है?
डालने का तरीका बिल्कुल सीधा सा है, आपको जिप्सम खेत में बिखेरना है, बिखेर करके और तुरंत बुआई कर दें, या बुआई से पहले जुताई अगर अपन करना चाहते हैं तो उस समय अपन डाल सकते हैं इसको।
हम्म।
तो जैसा मैंने बताया, 250 किलोग्राम जिप्सम एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त रहती है। अब कुछ जगह क्या है कि जैसे मूंगफली की बुआई कर दी कुछ किसान भाइयों ने, या सोयाबीन की भी बुआई जैसे कुछ क्षेत्रों में कर दी हो, तो बुआई के बाद भी शुरुआती 10-15 दिन तक हम निराई गुड़ाई के समय भी इसको डाल सकते हैं और उसके बाद सिंचाई कर सकते हैं।
जी।
और अभी चूँकि मानसूनी बरसात भी आने वाली है, तो उस समय आप जो है इसकी बरसात से पहले निराई गुड़ाई के समय जो है इसको डाल दें, तो वही पूरा फायदा इसका अपने किसान भाइयों को मिल जाता है।